महेंदर सिंग धोनी के डर से अमपायर ने नहीं दिया बाइट, डेविड वारनर हुए हैरान, नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल में, दोस्तों अगर आप भी महेंदर सिंग धोनी को एक बेहतरीन बल्लेबाज विकेट की पर मानते हैं तो वीडियो को लाइ नहीं देख पाता जो धोनी विकेट के पीछे से भाप लेते हैं, क्रिकेट में जितनी बार धोनी ने DRS के जरिये अमपायर के फैसले को चैलेंज किया है, उसमें से ज्यादतर में नतीजा उनके हक में आये हैं, यही वज़ा है कि मामला जब धोनी या उनकी टीम से होता है तो अमपायर को भी अपने फैसले को लेकर गहन विचार या फिर उसे बदलने की जरूरत पड़ जाती है, और ऐसा ही कुछ दिल्चस्प घटना संराइजर साइदराबाद के खिलाब दूबई में खेले गए, CSK के मुकाबले में देखने को मिली, धरसल घटना संरा की पारी के 19 में ओवर की है, सारदूल ठाकूर गेंद बाजी पर थे, पहली गेंद पर दो रन देने के बाद उन्होंने ओवर की दूसरी बॉल वाइट की, जिसे सारदूल ने फिर से डाला, इस बार गेंद फुल यार कर थी, जो आफ साइट के आकरी छोर पर पड़ी, फि धोनी ने विकेट के पीछे खड़े रहकर ही पॉल रिफिल को कुछ कहा, जिसे बाद अमपायर को अपना फैसला मजबूरन होकर बदलना पड़ा, ये देख डग आउट में बैठे, संराइजर सैदराबाद के कप्तान डेविड वारनर जला उठे और अपनी सीड से खड़ हो गए, बाद में रिफले में साब दिखा कि वो गेंद आउप साइट के एकदम आखरी छोर पर जाकर गिरी थी, खैर धोनी ने तो अमपायर रिफले को फैसला बदलने पर मजबूर कर दिया, लेकिन इसके बाद सोसल मेडिया पर सीच किक को फिर से बैन करने की मांग कीम के लिए, अब हर मुकाबला अहम है ऐसा, इसलिए क्योंकि पहले साथ मैच में वो सिर्फ दो ही मैच जीत सकी थी, और दुबाई में हैदराबाद को 20 रन से हराकार टूनामेंट में उन्होंने अपनी तीसरी जीत दर्च की, इस मुकाबले में जीत के लिए धोनी ने पह धोनी के अचानक लिए गए, ये फैसले कितने कारगर रहे, इसका सबसे सटी को दान यही है कि चिन्नाई ने मैच जीत लिया, जिसकी उन्हें सक्त जरूरत थी, दोस्तों फिलाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही, आप भी सब बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक् हो तो आप उसे भी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा, ज्यादा जानकारी और क्रिकेट के अनने तमाम खबरों के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे द्वारा दीगे जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सेर जरूर करें धन्यवाद